जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2023 में अक्षय तृतीया कब है। साल 2023 के अक्षय तृतीया की दिनांक व तिथि बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, इस दिन सोना खरीदने का शुभ समय क्या होगा उसकी भी जानकारी दे देंगे। अक्षय तृतीया से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया मनाई जाती है। अक्षय तृतीया का अर्थ है वह तृतीया तिथि जिसका क्षय न हो। अक्षय तृतीया को Akha Teej भी कहते हैं। अक्षय तृतीया के अवसर पर विवाह करना, सोना, वाहन, मकान आदि की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। इस दिन इन कार्यों के लिए शुभ मुहूर्त या पंचांग देखने की जरूरत नहीं होती है। अक्षय तृतीया पर पूरे दिन अबूझ मुहूर्त होता है। आपको बता दें कि इस साल साल 2023 में अक्षय तृतीया पर छह योगों के निर्माण से महायोग बन रहा है, जिससे यह दिन और भी शुभ हो जाएगा। अक्षय तृतीया पर माता लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है। आपको बता दें कि साल 2023 में वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि 22 अप्रैल दिन शनिवार को सुबह सात बजकर उनचास मिनट से शुरू हो रही है और यह तिथि अगले दिन 23 अप्रैल को सुबह सात बजकर सैंतालीस मिनट तक है। इस प्रकार साल 2023 में अक्षय तृतीया 22 अप्रैल 2023 को मनाया जाएगा। बात करें शुभ मुहूर्त की तो अक्षय तृतीया के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजकर उनचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बीस मिनट तक है। बात करें अक्षय तृतीया पर सोना खरीदने का शुभ मुहूर्त क्या है तो अक्षय तृतीया पर सोना खरीदने का शुभ मुहूर्त 22 अप्रैल को सुबह सात बजकर उनचास मिनट से प्रारंभ हो रहा है, जो कि अगले दिन सुबह पाँच बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। अक्षय तृतीया के दिन सभी मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। इस दिन पूरे दिन शुभ मुहूर्त बना रहता है। आप शुभ मुहूर्त देखे बिना किसी कार्य को कर सकते हैं। पूरे दिन स्वयं सिद्ध मुहूर्त रहता है। मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन माता लक्ष्मी एवं भगवान विष्णु की पूजा उपासना जरूर करें। यदि संभव हो तो इस दिन किसी जरूरतमंद की सहायता जरूर करें। ऐसा माना जाता है कि इस दिन प्राप्त किए गए पुण्य, धन आदि का कभी भी क्षय नहीं होता। इस दिन घर में पूजा के लिए एक खास विधि अपनानी चाहिए जिससे समृद्धि आए। आप इस दिन व्रत रखें तो अच्छा है। प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर पीले वस्त्र धारण करें। गंगा स्नान का भी विशेष महत्व है, इसलिए यदि आप व्रत करते हैं तो पवित्र गंगा नदी में स्नान जरूर करना चाहिए। यदि आप गंगा नदी में स्नान नहीं कर रहे तो आपको घर के साधारण पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करना है।
उसके बाद आप घर के मंदिर में विष्णु जी को गंगाजल से शुद्ध करके उन्हें तुलसी दल अर्पित करें, सफ़ेद या पीले फूल की माला अर्पित करें, माता लक्ष्मी को कमल का फूल चढ़ाएं या लाल गुलाब भी चढ़ा सकते हैं। फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के समक्ष धूप बत्ती जलाएं और पीले आसन पर बैठकर विष्णु सहस्त्रनाम या विष्णु चालीसा का पाठ करें। पूजा के दौरान आप देवी देवताओं को केला, नारियल, पान, सुपारी एवं मिठाई अर्पित करें। माता लक्ष्मी विष्णु जी की आरती करें। पूजा समाप्त होने पर भगवान को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लें और प्रसाद सभी में बांटें। अक्षय तृतीया वाले दिन आप घड़ा, कलश, चीनी, पंखा, छाता, चावल, दाल, अन्न, वस्त्र या फल आदि किसी भी चीज़ का दान कर सकते हैं। अक्षय तृतीया के दिन किया गया दान, पुण्य और पूजा पाठ विशेष रूप से फलदायी होता है। ऐसा माना जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन पूरे दिन माता लक्ष्मी और विष्णु जी का हवन विशेष लाभ दिला सकता है। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.